हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में हम करने वाले हैं कक्षा पाँच की Hindi की पाठ्य पुस्तक रिमझिम का पाठ 6, जिसका नाम है चिट्ठी का सफ़र। ठीक है, तो इस वीडियो में मैं आपको ये पाठ में जो भी कठिन शब्द आए हैं उनके अर्थ बताऊंगी और जो भी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको समझ में नहीं आती है तो मैं उनके चित्र दिखाऊंगी। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना पाठ। पाठ का नाम है चिट्ठी का सफ़र। चिट्ठी यानी कि पत्तर, जो आप लिखते हो, किसी को चिट्ठी डालते हैं ना। पहले के टाइम में अगर आप अपने दादा दादी से, मम्मी पापा से पूछोगे तो उन लोगों ने बहुत यूज़ किया होगा चिट्ठी। ठीक है, चिट्ठी यानी कि पत्तर। जैसे बधाई अगर किसी को आपने भेजनी है, जैसे कोई आपका दोस्त है वो क्लास में फर्स्ट आया है तो आप उसको बधाई भेजेंगे ना। आजकल तो आप लोग क्या करते हो, फ़ोन से मैसेज सेंड कर देते हो या उनके पास कॉल कर लेते हो। लेकिन पहले के ज़माने में क्या होता था कि मोबाइल फ़ोन इतना नहीं था यूज होता था, ठीक है ना, सबके पास मोबाइल फ़ोन होता भी नहीं था यूज़ करने के लिए। तो वो लोग क्या करते थे, चिट्ठी लिखते थे, है ना। तो आपने ज़रूर सुना होगा अपने दादा दादी से, अपने नाना नानी से। तो आज हम इसी के बारे में पढ़ने वाले हैं, चिट्ठी क्या होती है, कैसे भेजते हैं उसको, ठीक है, और उसको भेजने के लिए क्या क्या करना पड़ता है, कैसे फिर वो कितने टाइम तक वो पहुंच जाती है और वो पहुंची भी है या नहीं, हम इसका कैसे पता करेंगे। ठीक है, तो इसी के बारे में आज हम इस पाठ में पढ़ेंगे। तो चिट्ठी होती है पत्थर, उसका सफ़र, उसका सफ़र यानी कि आपने जहाँ से भेजा है उसको और वो सामने वाले के घर तक पहुँच गई है, तो इसी को बोलते हैं सफ़र। सफ़र यानी कि ट्रैवलिंग करना। ठीक है, तो आज हम एक चिट्ठी कैसे जाती है इसी के बारे में पढ़ने वाले हैं। अपनी 10-12 साल की ज़िंदगी में तुमने कुछ पत्र तो लिखे ही होंगे। देखिए आजकल तो आप लोग नहीं लिखते हो, आजकल मोबाइल फ़ोन का यूज हो गया है, लेकिन पहले के टाइम में ये लिखते थे। ठीक है, वे पत्र अपने सही पते और समय पर किस तरह पहुँचे होंगे। ठीक है, अगर किसी ने चिट्ठी लिखी है तो वो सही पते पर, पता होता है एड्रेस, जिसको आप इंग्लिश में बोलते हो एड्रेस, किसी भी घर का, किसी भी शहर का एक पता होता है, ठीक है, तो एड्रेस होता है, तो वो उस एड्रेस तक सही समय पर पहुंच गई है या नहीं पहुंची है, यह बहुत सी बातों पर निर्भर करता है। आपको पता है, जैसे आप लोग क्या करते हो, एक अगर शहर से दूसरे शहर में, जैसे आप अपने मामा के घर जा रहे हो तो ये किस पे डिपेंड करेगा, ये इस पे डिपेंड करेगा कि आप किस साधन में जा रहे हैं। जैसे अगर आप बस में जा रहे हैं तो आपको क्या पता टाइम भी लग सकता है एक बस के बाद दूसरी बस आपको पकड़ने में, लेकिन अगर आप घर की गाड़ी लेके जा रहे हैं तो आप जल्दी पहुंच जाएंगे, है ना। तो अलग-अलग चीज़ों पर डिपेंड होती है कोई चीज़। तो ऐसे चिट्ठी सही एड्रेस पर कितने टाइम में पहुंच जाएगी, ये बात भी बहुत सारी चीज़ों पर डिपेंड होती है। डिपेंड यानी निर्भर करना।
जैसे कि चिट्ठी किस स्थान से किस स्थान पर भेजी जा रही है, ठीक है। चिट्ठी यानी पत्थर, किस स्थान से यानी कि कहाँ से वो भेज रहे हैं और किस स्थान पर यानी कि कहाँ पर भेज रहे हैं, ठीक है। संदेश पहुँचाने की कितनी जल्दी है। अब देखिए, संदेश होता है मैसेज, जैसे आप आजकल व्हाट्सएप में फटाफट मैसेज टाइप कर देते हो और पहुँच जाता है, लेकिन पहले जब चिट्ठी भेजते थे तो सूचना यानी कि संदेश आपको जल्दी भेजना है या आप चाहते हो कि वो आराम आराम से जब भी जाए वो चला जाए, ठीक है। तुमने पूरा और ठीक पता लिखा है कि नहीं। पूरा और ठीक पता होता है किसी के घर का जो आपने पता लिखना है, जो एड्रेस लिखना है, वो आपने सही तरीके से लिखा है या नहीं लिखा है। तुमने उस पर डाक टिकट लगाया है कि नहीं आदि। यानी कि जब भी हम चिट्ठी भेजते हैं तो क्या करते हैं, आपको पता है अगर डाक में अगर कोई चिट्ठी भेजते हैं तो देखिए डाकिया लेके जाता है उसको, फिर वो आगे जाती है, फिर और आगे जाती है, और ऐसे शहरों को पास करते हुए फिर वो कहाँ जाती है, जिसके घर में आपने भेजनी होती है। तो देखिए ये भेजने के लिए बीच में जो लोग काम करते हैं, जैसे अगर डाकिया है तो डाकिए को भी तो पैसे चाहिएंगे ना, वो भी तो एक काम कर रहा है तो उसको उसका वेतन मिलता है। तो इसके लिए उनका वेतन देने के लिए सरकार क्या करती है कि जो भी चिट्ठी हम भेजते हैं उस पर हमें कुछ डाक टिकट लगानी पड़ती है। डाक टिकट यानी कि सरकार क्या करती है, डाक टिकट दे देती है हमें और हम क्या करते हैं, पैसे दे देते हैं। जैसे आप डाकघर में जाएंगे तो आपको डाक टिकट मिल जाएंगी और आप पैसे देंगे तो वो डाक टिकट आपको दे देगा, और फिर आप जो ये आपने पत्र लिखा है उसको एक लिफाफे में डालेंगे और उस पर डाक टिकट लगा देंगे, ठीक है। तो इसका मतलब है कि आपने जो पैसे दिए हैं चिट्ठी भेजने के आपने पैसे दिए हैं, ठीक है। तो इसी के लिए हम डाक टिकट लगाते हैं। अब प्रश्न यह उठते हैं कि अब देखिए किस किस चीज़ पे ये डिपेंड है। सबसे पहली बात है आखिरी चिट्ठी पर डाक टिकट, आखिर चिट्ठी पर डाक टिकट लगाया ही क्यों जाए। अब देखिए, अब मैंने बताया आपको कि डाक टिकट क्यों लगाते हैं। हम जब अपनी डाक को भेजते हैं तो उसकी पेमेंट हमें करनी पड़ती है, उसके लिए हमें कुछ पैसे देने पड़ते हैं, ठीक है। तो सरकार वो डाक टिकट बेचती है और फिर पैसे इकट्ठे करती है और तभी वो उनको डाकिए वगैरह को सैलरी देती है, ठीक है। तो डाक टिकट क्यों लगाया जाए, सभी बच्चों को समझ में आ गया। आगे है पूरे और ठीक पते से क्या मतलब है। अभी मैंने आपको बताया था कि पूरा और ठीक पता क्या होता है। जैसे आपके घर का पता होता है, सबसे पहले क्या करते हैं पते में, आपके घर का मकान का नंबर होता है, है ना। फिर उसके बाद गली कौन सी गली है, चौक कौन सा है, फिर किसी कस्बे में है, है ना, या फिर शहर, उसके बाद आता है शहर कौन सा है, और फिर वो शहर किस ज़िले के अंदर आता है, और फिर वो ज़िला किस स्टेट के अंदर आता है, और फिर वो कौन से देश के अंदर आता है। जैसे अब हम भारत देश में रह रहे हैं और स्टेट इसके अंदर हरियाणा है, हरियाणा में रोहतक डिस्ट्रिक्ट है। तो इस तरीके से छोटे से बड़े की तरफ बढ़ते जाते हैं और पूरा और ठीक पता लिखते हैं, और सबसे लास्ट में पिन कोड ज़रूर लिखना होता है, तभी पूरा पता हो जाता है।
अगला पॉइंट है, ज़रूरत पड़ने पर संदेश को जल्दी कैसे पहुंचाया जाए। अब देखिए, अगर किसी को, किसी ने चिट्ठी भेजी है, वो आराम आराम से जा रही है, लेकिन अगर किसी को अर्जेंट हो गया, कोई किसी के घर में बीमार हो गया, तो लोग पहले जब चिट्ठी भेजते थे तो वो तो उसको तो जल्दी बुलाना है ना, तो जल्दी बुलाने के लिए क्या करते हैं कि अलग तरह के जैसे स्पीड पोस्ट करवा देते हैं। जैसे नॉर्मल चिट्ठी डालेंगे तो कई दिन लग जाएंगे, लेकिन स्पीड पोस्ट करवाएंगे तो उनका कुछ फिक्स टाइम होता है। जैसे इतने इतने शहरों में स्पीड पोस्ट तीन दिनों के अंदर पहुंच जाता है, तो इस तरीके से जल्दी पहुंचाया जाता है। उसके बाद है, स्थान बदलने से चिट्ठी के पहुंचने पर क्या असर पड़ता है। देखिए, जहां पर आपने चिट्ठी भेजी है, मान लिया अगर उसने अपना, जैसे आपने अपने दोस्त को चिट्ठी लिखी और आपका दोस्त ने क्या किया, वो किराए पर वहाँ रह रहे थे और उन्होंने अपना मकान चेंज कर लिया, या उन्होंने अपना नया घर बना लिया, या उनके पापा के ट्रांसफ़र होने की वजह से वो कहीं और चले गए, तो आपको पता है इससे चिट्ठी पर क्या असर पड़ेगा। आपने जिस पते के लिए भेजी है चिट्ठी वहाँ पर जाएगी, वहाँ पर कोई नहीं मिलेगा तो वो चिट्ठी वापस आ जाएगी, ठीक है। आगे है, इनमें से कुछ सवालों के जवाब शायद तुम्हारे पास हों। जैसे हमने बता दिया है क्या क्या होता है इसमें, खासकर तुम तुम में से उनके पास जो टिकट डाक टिकटें इकट्ठा करने का शौक रखते हैं। देखिए, कुछ बच्चों को शौक होता है ये, जैसे अलग अलग बच्चों के शौक होते हैं, किसी का दौड़ने का शौक होता है, किसी का साइकिल चलाने का शौक होता है, है ना। तो कई कई बच्चे ऐसा भी शौक रखते हैं कि वो जैसी भी अलग अलग तरह की डाक टिकट रखते हैं वो अपने पास। जैसे कुछ बच्चों को क्या होता है, अलग अलग तरह के जो सिक्के हैं, एक रुपये का सिक्का है, है ना, तो वो अलग अलग तरह का होता है। तो सभी को, किसी को सिक्के इकट्ठा करने का शौक होता है, किसी को पक्षियों के पंख इकट्ठा करने का शौक होता है। तो डाक टिकट इकट्ठा करने का भी बहुत सारे बच्चों को शौक होता है, ठीक है। अब आगे देखिए, इन सवालों के जवाबों के लिए जरा नीचे दिए गए लिफाफे को गौर से देखो, दोनों पतों को दी गई जगह में लिखो। देखिए, लिफाफा होता है जिसके अंदर आप चिट्ठी लिख कर डाल देते हो, ठीक है। आपने चिट्ठी लिखी, एक लिफाफे के अंदर डाली और उसके ऊपर पता लिख दिया, तो ये होता है लिफाफा। जैसे यहाँ पर दो लिफाफे दिखाए गए हैं, एक सफ़ेद रंग का है और एक पीले रंग का है, ठीक है। तो अब देखिए, जो पहला लिफाफा है उस पर क्या लिखा है, एक्सप्रेस डिलीवरी। एक्सप्रेस डिलीवरी यानी कि वो बहुत जल्दी से जाएगा, और डाक टिकट लगा दी है, मोहर भी लगी हुई है। उसके बाद देखिए इस पे एड्रेस क्या लिखा है, पता क्या लिखा है, महात्मा गांधी जहाँ हो वहाँ वर्धा। अब देखिए ये पता लिख दिया है इसने कि महात्मा गांधी जहाँ पर भी है वहीं पर उनको ये चिट्ठी दे दी जाए, और जो लिखने वाला है वो है वर्धा। ये किसी लेडी ने लिखी है महात्मा गांधी जी के नाम पर, और उसने इस तरीके से एड्रेस लिखा है, ठीक है। अब देखिए दूसरी चिट्ठी पर कैसे लिखा है, श्रीमान निर्देशक महोदय, राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद, अरविंद मार्ग, श्री अरविंद मार्ग, नई दिल्ली। और पिन कोड में भी लिखा है one one zero zero one six. डाक टिकट लगा दी है और मोहर मार दी है इस पर, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या है, इसमें भेजा गया है कि किसको भेजी गई है वो। ये जो आप बोलते हो ना एनसीईआरटी, उसका ही पूरा नाम है ये, राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद। और ये कहाँ पर है? ये अरविंद मार्ग, अरविंद मार्ग यानी कि दिल्ली में एक जगह है, श्री अरविंद मार्ग, नई दिल्ली, ठीक है। तो देखिए इसमें पूरे अच्छे से पता लिखा हुआ है। पहले वाले में उसने लिखा महात्मा गांधी जी जहाँ पर हो वहाँ पर, और इसने क्या लिखा, एक पूरा पता लिख दिया कि इनकी बिल्डिंग यहाँ पर है और जगह का नाम लिख दिया, उसके बाद उसका पिन कोड लिख दिया, ठीक है। तो ये हैं दोनों अलग-अलग पते। तो आप सभी को अभी पता चल गया होगा कि पता कैसे लिखते हैं। जब भी आप पता लिखें तो चिट्ठी पर पूरा पता लिखें। अब देखिए ये दोनों पते आपको ऊपर दी गई जगह में लिख देने हैं साफ-साफ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये दोनों पते किस तरह से भिन्न हैं? जैसे अभी आपने देखा एक पर तो कोई एड्रेस नहीं है, है ना, उसने सिर्फ लिख दिया कि महात्मा गांधी जहाँ मिले, चाहे वो ट्रेन में मिले, चाहे वो किसी घर में मिले, चाहे वो कहीं पर बाहर गए हों तो आने के बाद मिले, ठीक है। और गांधी जी को भेजे गए पत्र में पते की जगह पर लिखा है महात्मा गांधी जी जहाँ हो वहाँ वर्धा, जबकि लिफाफे पर इमारत और संस्थान से लेकर शहर तक का नाम लिखा हुआ है। इमारत का नाम लिखा है, जैसे एनसीईआरटी की जो भी बिल्डिंग है वहाँ पर, और वो है कहाँ पर, वो अरविंद मार्ग पर है, और वो कहाँ, कौन से शहर में है, वो नई दिल्ली में है। पते में सबसे छोटी भौगोलिक इकाई से शुरू करके बड़ी की ओर बढ़े हैं। अब देखिए जो इसने एड्रेस लिखा है, पता लिखा है, इसमें क्या है, छोटी भौगोलिक इकाई, यानी कि जैसे मैंने अभी आपको बताया कि सबसे छोटी होती है, पहले होता है मकान का नंबर, फिर गली, फिर मोहल्ला, फिर शहर, फिर राज्य, फिर देश का नाम, ठीक है, और लास्ट में पिन कोड। तो ऐसे छोटे से लेकर बड़े की तरफ बढ़ते जाते हैं लिखते टाइम। यही होता है सही पता लिखने का तरीका। छोटी से बड़ी भौगोलिक इकाई का मतलब यह हुआ कि घर के नंबर के बाद गली मोहल्ले का नाम, फिर गांव, कस्बे, शहर जिस हिस्से में है उसका नाम, फिर गांव या शहर का नाम। शहर के नाम के बाद लिखे अंक को पिन कोड कहते हैं। जैसे अभी आपने देखा इसमें लिखा हुआ है ना, ये पिन कोड नीचे अंकों में जो लिखा हुआ है, तो ये छः नंबर का एक पिन कोड होता है। ये अलग-अलग शहर का अलग-अलग जगह का फिक्स होता है। जैसे आप बच्चों का होता है ना स्कूल में, एक बच्चे का नाम है अमन, दूसरे बच्चे का नाम है अमन, तो कैसे पता चले हमें कि कौन सा अमन है। फिर अगर बोल दें कि फिफ्थ क्लास में अमन है, अब देखिए फिफ्थ क्लास में भी क्या पता दो अमन हो, तो आपको अगर आइडेंटिफाई करना है स्कूल में तो कैसे करते हैं हम, रोल नंबर से, कि अमन फिफ्थ क्लास में सेवनटीन रोल नंबर, ठीक है। तो उससे क्या हो जाएगा, दो अमन भी हैं अगर, तो आप रोल नंबर से पहुंच जाएंगे, ठीक है। तो ऐसे स्कूल में जैसे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है, सभी बच्चों का अलग-अलग रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, ठीक है ना। तो पिन कोड भी ऐसे ही अलग-अलग शहर का अलग-अलग होता है।
हर जगह को एक पिन कोड दिया गया है। यह सोचने लायक बात है कि आखिर पिन कोड की ज़रूरत क्या है, ठीक है ना। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि एक बच्चे को, पर्टिकुलर बच्चे को पूरे स्कूल में से अगर आइडेंटिफाई करना है, जैसे हम बोल देते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर थ्री टू वन फाइव, तो वो किसी और बच्चे का नहीं है। अब अगर किसी को बोला जाए ऑफिस से three two one five roll registration number वाले बच्चे को बुलाओ, तो वो देखेगा कि वो कौन सी क्लास में है और उसका भेज देगा उसको कि ये वाला बच्चा है, इसको बुलाया जा रहा है। तो ऐसे ही पिन कोड है, अलग-अलग शहर का अलग-अलग होता है। हमारे देश में अनेक ऐसे कस्बे, गांव या शहर हैं जिनके नाम एक जैसे हैं। ये तो आपको पता ही है कि एक गांव का नाम होता है प्रेमनगर, फिर दूसरे गांव में, दूसरे शहर में जाते हैं, क्या पता वहाँ पर भी किसी कॉलोनी में या किसी गांव का नाम फिर से प्रेमनगर आपको मिल जाए। या आपने देखा होगा बहुत सारे शहर के नाम या गांव के नाम मिलते जुलते होते हैं। पते के बाद पिन कोड लिखने से गंतव्य स्थान का पता लगाने में डाक छांटने वाले कर्मचारियों को मदद मिलती है, ठीक है ना। तो पते के बाद जब भी हम पिन कोड लिखते हैं तो उससे क्या होता है, गंतव्य स्थान, गंतव्य स्थान यानी कि जहाँ पर चिट्ठी को जाना होता है, तो वो स्थान है, उसका एड्रेस क्या है। तो जो डाक छांटने वाले कर्मचारी होते हैं, यानी कि जो डाक एक जगह से दूसरी जगह पर लेके जाते हैं, जैसे बहुत सारी डाक हैं, उनमें से छांटना पड़ता है उनको कि ये कहाँ जाएगी, ये कहाँ जाएगी डाक, तो उनको आसानी मिल जाती है। पता अगर लिखा है और उसके बाद जो पिन कोड लिखा है वो सीधा पिन कोड देखते हैं, वो पता नहीं देखते हैं, और पिन कोड से अलग-अलग वो छांट देते हैं कि ये वाली डाक दिल्ली जाएंगी, ये वाली डाक हिमाचल जाएंगी, ये वाली डाक असम में जाएंगी, ठीक है। तो वो अलग-अलग छांट देते हैं और पत्थर जल्दी बांटे जा सकते हैं, ठीक है। जैसे जल्दी छटनी हो जाएगी, जैसे आप लोगों के अगर, अ, पेपर हुए हैं और सभी बच्चों ने एक पेज पर लिख के दिया है, तो सबसे ऊपर बच्चे क्या लिखते हैं, नाम और रोल नंबर और कक्षा। तो जैसे कक्षा में तो सभी बच्चे हैं, लेकिन अगर एक कक्षा में दो सेम बच्चे हैं तो उनको रोल नंबर से तुरंत आइडेंटिफाई हम कर लेते हैं। तो इसी तरीके से डाक जो कर्मचारी होते हैं उनको भी चिट्ठी भेजने में आसानी होती है। पिन कोड की शुरुआत 15 अगस्त 1972 को डाक तार विभाग ने पोस्टल नंबर योजना के नाम से की है। अब देखिए जो ये पिन कोड है, 6 नंबर का जो पिन कोड होता है, उसकी शुरुआत कब हुई थी आपको पता है ना। हर चीज़ की एक शुरुआत होती है, जब भी कोई काम होता है, जैसे स्कूल आपका कब ओपन हुआ था, है ना, शुरुआत होती है, शुरुआती एक डेट होती है। तो जो पिन कोड की शुरुआत हुई थी, यानी कि पिन कोड कब से शुरू हुआ था, वो डेट थी 15 अगस्त 1972, ठीक है। तो जैसे हमारा शिक्षा विभाग है, स्वास्थ्य विभाग है, अलग-अलग विभाग बने हुए हैं, डिपार्टमेंट बने हुए हैं, तो ऐसे ही पोस्टल जो डिपार्टमेंट है, यानी कि डाक तार विभाग जिसको हम बोलते हैं, उसने इसकी शुरुआत की थी। और इस योजना का जो नाम था, जैसे स्टार्टिंग में जब इसको शुरुआत की थी तो योजना का नाम था पोस्टल नंबर योजना, ठीक है।
जाहिर है कि गांधी जी को मिले इस पत्र पर और उन्हें मिले किसी भी पत्र पर पिन कोड का इस्तेमाल नहीं किया गया था, है ना। हमें, हमने अभी देखा कि गांधी जी को जो पत्र लिखा वहाँ पर कोई पिन कोड नहीं है। फ़र्क सिर्फ पिन कोड का ही नहीं है, समय के साथ डाक सेवाओं में निरंतर बदलाव और विकास होता रहा है। जैसे देखिए, पहले चिट्ठी लिखते थे, है ना, फिर उसके बाद थोड़ी सी उनकी स्पीड बढ़ गई, जैसे साधन आ गए हैं तो ट्रैवलिंग चिट्ठी की जल्दी जल्दी हो जाती थी। पहले डाकिए क्या करते थे, पैदल पैदल जाते थे राजाओं के टाइम में, जो भी किसी को चिट्ठी लिखनी होती थी राजा उनको चिट्ठी देता था, फिर वो पैदल पैदल जाते थे दूसरे शहर में। थोड़ी दिनों के बाद क्या हुआ, जैसे साधन का विकास हुआ, साधनों का विकास हुआ तो वो लोग उन पर जाने लगे, बाद में घोड़ों पर जाने लगे। तो ऐसे ऐसे धीरे धीरे करके आजकल क्या हो रहा है, आजकल अगर आपको किसी को मैसेज सेंड करना है तो तुरंत आप क्या करते हैं, व्हाट्सअप कर देते हैं मैसेज, है ना, या फिर कॉल कर देते हैं या ईमेल सेंड कर देते हैं। तो ऐसे धीरे धीरे विकास हो गया। बहुत पुराने समय में कबूतरों के द्वारा संदेश भेजे जाते थे, ठीक है। जब संदेश वाहक कबूतरों की बात हो रही है तो उन इंसानों की बात कैसे ना हो जो ऐसे समय से डाक पहुंचाने का काम करते रहे। देखिए, आपको पता है जो राजा महाराजाओं के टाइम में आपने किसी मूवी में भी जरूर देखा होगा कि जो पुराने समय में क्या था, कबूतरों के द्वारा संदेश भेजे जाते थे। कबूतर को चिट्ठी दे देते थे और वो कबूतर लेकर उड़ जाता था और सामने वाले को दे देता था। जब संदेश वाहक कबूतरों की बात हो रही है, संदेश वाहक होते हैं जो संदेश पहुंचाते हैं, ठीक है, तो संदेश पहुंचाते हैं कौन, कबूतर। तो इंसान भी तो पहुंचाते हैं ना, जैसे डाकिया है तो उनकी भी हम यहाँ पर बात करेंगे। जब संचार और परिवहन के साधन बेहद सीमित थे, ठीक है ना, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि पहले ये गाड़ी घोड़े थोड़े ना होते थे, पहले आजकल जो आप चल रहे जा रहे हैं, गाड़ी में चल गए, बसें में चल गए, ट्रेन में चले गए, जहाज में चले गए, है ना, पहले ये सब तो थे नहीं, धीरे धीरे इनका विकास हुआ है। बात हो रही है उन हरकारों की जो पैदल ही आम आदमी तक चिट्ठी पत्री पहुंचाने का काम करते रहे। अब देखिए, जो लोग चिट्ठी पत्री पहुंचाते थे उनको पहले के टाइम में बोला जाता था हरकारे, ठीक है, इनको आज भी हरकारे बोला जाता है, लेकिन आजकल इनको डाकिया ज़्यादा बोला जाता है, ठीक है। राजा महाराजाओं के पास घुड़सवार हरकारे हुआ करते थे। अब देखिए, जो महाराजा थे, राजा थे, वो एक दूसरे को जब चिट्ठी भेजते थे, किसी को कोई संदेश भेजना होता था, तो उनके पास घुड़सवार वाले हरकारे, यानी कि जो आदमी हरकारा यानी कि जो चिट्ठी पहुंचाता है, जो घोड़े पर चढ़कर जाता है, उनको बोलते हैं घुड़सवार हरकारे। हरकारों को न सिर्फ इस तरह की जगहों पर पहुंचना होता था, बल्कि डाक की रक्षा भी करनी होती थी। अब देखिए, एक जगह से लेकर जा रहा है, बहुत सारे जंगल हैं रास्ते में, तो डाकू भी तो लूट सकते हैं ना, या फिर उनको कोई और भी दिक्कत आ सकती है, बारिश आ सकती है। तो ऐसे चिट्ठी जो है लिखी है राजा जी ने, वो गल ना जाए पानी में, है ना, या डाकू लुटेरे उसको लूट ना लें, तो इस तरीके से उनको उसकी रक्षा भी करनी होती थी। डाकू लुटेरों या जंगली जानवरों की चपेट में आने का डर हमेशा बना रहता था। अब देखिए, जंगल से होके जाएंगे तो वहाँ पर जंगली जानवर भी मिल सकते हैं, डाकू लोग भी मिल सकते हैं ना।
आज भी भारतीय डाक सेवा दुर्गम व पहाड़ी इलाकों तक डाक पहुंचाने के लिए हरकारों पर निर्भर रहती है। अब देखिए, नॉर्मल जो प्लेन इलाका जैसे हमारे हरियाणा में है, सब जगह सड़कें बनी हुई हैं तो गाड़ी में जाते हैं और आराम से पहुंच जाते हैं। लेकिन जो दुर्गम, दुर्गम यानी कि जहां पर पहुंचना मुश्किल हो, और जो पहाड़ी इलाके हैं जैसे जम्मू कश्मीर में है, हिमाचल में है, उत्तराखंड में है, वहाँ पर बहुत बड़े बड़े पहाड़ हैं, तो वहाँ पर डाक पहुँचाने के लिए आज भी हरकारों पर निर्भर रहते हैं लोग। जम्मू कश्मीर के लद्दाख खंड में पदम ज़ंस्कार जैसी कई जगह हैं जहां हरकारे डाक पहुंचाते हैं। अब देखिए, आपको पता है जम्मू कश्मीर का जो लद्दाख जगह है बहुत मुश्किल वाली जगह है, वहाँ पर बहुत सारी बर्फ़ भी पड़ी रहती है, बड़े बड़े जंगल भी हैं, जंगली जानवर भी हैं और लुटेरे भी हैं, है ना। आजकल तो आतंकवादियों का भी बहुत डर रहता है, तो ऐसी जगह में हरकारे डाक पहुँचाते हैं। आजकल तो संदेश भेजने के लिए नए नए और तेज साधन हवाई आसानी आसानी से उपलब्ध हो गए हैं। जैसे संदेश भेजना है तो किससे, आजकल नए नए साधन हो गए हैं और तेज भी हैं, यानी कि उनकी स्पीड भी अच्छी है, ठीक है ना। जैसे मोबाइल फ़ोन है, आप मैसेज करते हो तुरंत मैसेज चला जाता है, या फिर हवाई जहाज़ से डाक तार एक से देश से दूसरे देश में जाती हैं, तो बहुत से साधन आजकल उपलब्ध हो गए हैं। डाक बांटने में हवाई जहाज़, पानी के जहाज़ और जाने कौन कौन से साधन इस्तेमाल किए जा रहे हैं। अब देखिए, हवाई जहाज़ भी एक जगह से दूसरे जगह पर आसानी से ले जाते हैं, पानी के जहाज़ हैं, अगर एक देश से दूसरे देश में जाना होता है, है ना, तो और भी बहुत सारे साधन हैं जैसे ईमेल वगैरह हैं जो कंप्यूटर की मदद से कर सकते हैं। डाक विभाग भी पत्थर, मनी ऑर्डर के साथ साथ ईमेल, बधाई कार्ड आदि लोगों तक पहुंचा रहा है। अब देखिए, अब आजकल क्या करते हैं लोग, मनी ऑर्डर यानी कि जिसमें पैसे भेजते हैं या फिर ईमेल सेंड कर देते हैं, बधाई कार्ड किसी को बधाई देनी होती है तो डाक विभाग ये भी पहुंचा रहा है। कबूतरों की उड़ान से लेकर हवाई डाक सेवाओं तक का सफ़र दिलचस्प करने वाला है। अब देखिए, दिलचस्प तो है ही, स्टार्टिंग में कबूतर पहुंचाते थे, फिर डाकिए पहुंचाने लगे और फिर आजकल ईमेल, मोबाइल फ़ोन, हवाई जहाज़ ये सब आ गए हैं। तो ये सफ़र बहुत इंटरेस्टिंग है, ठीक है। तो इस वीडियो में आज हम यहाँ तक करेंगे, अगली वीडियो में हम आगे का भी करेंगे, जो बाकी हमारा पाठ बच गया है वो करेंगे। तो आज यहाँ तक ही।